हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और बात करेंगे फ्रेंड्स इस वीडियो में ADANI ग्रुप के बारे में। अडानी शेयर्स अनडाउटेडली दोस्तों आज भी गिरावट के दौर पे ही बंद हुए हैं, गिरावट की चपेट में आते हुए नजर आए हैं। ज़रूर थोड़ी बहुत रिकवरी थी कुछ काउंटर्स के अंदर, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगातार निकल के आ रहा था, क्या इंडियन बैंकिंग सिस्टम के ऊपर तो कोई भी डैमेज नहीं आ जाएगा? क्या इंडियन बैंकिंग सिस्टम बुरा कर पाएगा अगर ADANI ग्रुप फेल हो गया? तो डेफिनेटली उसी के लिए आरबीआई का दोस्तों आज जाके ऑफिशियल स्टेटमेंट निकल के आ चुका है। एंड चलिए सबसे पहले इसी से शुरुआत करते हैं कि आरबीआई ने आखिर कहा क्या है। तो साफ साफ आप देख सकते हैं आरबीआई ने क्या कहा है, RBI statement on the health of Indian banking sector. अब वर्ड का इंपॉर्टेंस है कि उन्होंने डेफिनेटली बताई कि बैंकिंग सेक्टर की अभी किस तरह से यहाँ पर एक्सपोजर है बेसिकली। अब इस ज़रूर दोस्तों रिपोर्ट के अंदर या फिर कहूँ स्टेटमेंट के ऊपर ADANI ग्रुप का स्पेसिफिक नाम नहीं आया और डेफिनेटली रिजर्व बैंक है तो ऐसा कोई स्पेसिफिक कॉन्ग्लोमरेट का नाम लेगा भी नहीं, बट डेफिनेटली बात किसकी हुई है, बिजनेस कॉन्ग्लोमरेट, बिजनेस ग्रुप्स की। और इस पर क्या कहा गया है, There have been media reports expressing concern about the exposures of Indian banks to a business conglomerate. To a business conglomerate, ये साफ-साफ कहा है एंड डेफिनेटली हमको पता ही है नाम कौन सा है, ADANI ग्रुप। सो इस पर क्या कहा गया है बेसिकली उनकी तरफ से, उन्होंने कहा कि आरबीआई एक रेगुलेटर और एक सुपरवाइजर है और उसकी हमेशा कंपनी जो बैंक्स है उसके ऊपर नज़र रहती है कि वो किस तरह से यहाँ पर काम कर रहे हैं, भले वो बैंकिंग सेक्टर हो या फिर कोई इंडिविजुअल बैंक्स हो, हमेशा एक फाइनेंशियल स्टेबिलिटी बनाने का काम आरबीआई करता हुआ आया है। आरबीआई ने दोस्तों C R L, C R I L C, C R I L C मतलब क्या होता है, central repository of information of large credits, यानी जब भी कोई बैंक बड़ा लोन देता है तो उसके लिए आरबीआई ने एक ऑलरेडी डेटाबेस सिस्टम बना रखा है जिसका नाम है C R I L C. वो क्या होता है डेटा सिस्टम? डेटा सिस्टम वो हमेशा रिपोर्ट करता है जब भी कोई बैंक जो है वो ज़्यादा एक्सपोजर दे रही है एक बिजनेस कॉन्ग्लोमरेट को मोर देन फाइव करोड़। नहीं, जब भी कोई बैंक पाँच करोड़ से ज़्यादा का एक्सपोजर देगा किसी कॉन्ग्लोमरेट को तो उस डेटा में आरबीआई को पता चल जाएगा। और आरबीआई के असेसमेंट के मुताबिक, करंट असेसमेंट के मुताबिक जो बैंकिंग सेक्टर है वो अभी भी रेजिलिएंट है, यानी सही है, स्टेबल है, कोई दिक्कत नहीं है। और उन्होंने कहा है कि हमने सारे पैरामीटर्स, जो कैपिटल एडिक्वेसी रेट आप ले लीजिए, एसेट क्वालिटी ले लीजिए, लिक्विडिटी ले लीजिए, प्रोविजन कवरेज या फिर कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी ले लीजिए, इन सब के जो भी दोस्तों हम कह सकते हैं कि, अ, इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स है उसके ऊपर आरबीआई की तरफ से, अ, निगरानी की, उसके ऊपर आरबीआई ने अपना असेसमेंट किया और उन्होंने कहा है कि बैंक जो है वो अभी भी कंप्लायंस है, जो भी एलईपी यानी लार्ज एक्सपोजर फ्रेमवर्क के तहत जो गाइडलाइंस आती है वो सब बैंक्स के द्वारा फॉलो किया गया है जो आरबीआई ने बना रखी है। तो उन्होंने यही कहा है कि जो आरबीआई है वो अभी भी विजिलेंट है और यहाँ पर मॉनिटर करेगा stability of the Indian banking sector. So हम एक ही बात कह सकते हैं कि इस रिपोर्ट से ओवरऑल, बताया तो यही गया, या फिर कहूँ स्टेटमेंट से आरबीआई ये जाहिर करना चाहता है कि जो बात हो रही है पीएसयू बैंक्स पे या फिर हम पूरी बैंकिंग कम्युनिटी को भी ले लेते हैं, तो उसके ऊपर आरबीआई मान के चलता है कि कोई ऐसी खास चिंताजनक बात नहीं है जो बताई जा रही है रिपोर्ट्स के अंदर। तो definitely it's a very positive statement, but हाँ ये एक ज़रूरी कदम हो चुका था आरबीआई की तरफ से लेने का, क्योंकि लगातार दोस्तों अगर बात उठ रही है तो डेफिनेटली उसमें कुछ ना कुछ सब्सटेंस तो होगा ना, और सब्सटेंस था, अदरवाइज आरबीआई को भी इतना क्लैरिफाई करना नहीं पड़ता, राइट। तो ये अपने आप में एक अच्छी बात है। और मुझ-, मेरे हिसाब से तो देखिए वो जो स्टॉक्स लगातार, स्पेशली बैंकिंग स्टॉक्स की मैं बात कर रहा हूँ, जो गिरावट के दौर से गुजर रहे थे, ज़रूर आज रिकवरी आई। आई थिंक अब आई थिंक बैंक्स के लिए भी यहाँ पर अच्छा हो जाएगा कि उनको कम से कम पता है, या फिर कहूँ जनरल पब्लिक को पता है कि हाँ इतना कुछ खास दिक्कत वाली बात नहीं है, ये आरबीआई की तरफ से क्लैरिफाई कर दिया गया है। और आई थिंक अगर आरबीआई क्लैरिफाई कर रहा है तो डेफिनेटली अब हमारे पास, अ, एक सब्सटेंस आ जाता है कि जो हम सच मान के चल सकते हैं, राइट। तो आरबीआई ने ये तो दोस्तों साफ-साफ क्लियर कर दिया है। तो डेफिनेटली इससे ये तो कह सकते हैं कि, अ, ADANI ग्रुप के लिए तो पता नहीं, बट ये कह सकते हैं कि बैंक्स के लिए तो हम कह सकते हैं कि एक थोड़ा सा सेंटिमेंट चेंज करने की पूरी कोशिश की जा रही है। और जो डेफिनेटली अब आरबीआई की तरफ से अगर क्लैरिफिकेशन निकल के आ जाता है तो आई थिंक मार्केट उसको सुनेगा भी सही और उसको समझेगा भी सही। सबसे इंपॉर्टेंट तो यही है। अब लग रहा था कि देखिए आज जो मैंने पिछले वाले वीडियो में बात करी थी कि जिसमें फिच के द्वारा कहा गया कि, अ, आई थिंक जो ADANI ग्रुप उनकी तरफ से कहा गया कि ADANI ग्रुप की ऐसी कोई हम अभी खास उनके ऊपर चेंज नहीं ला रहे हैं, जो पहले था वो अभी भी है, और अभी हम कॉन्फिडेंट है कि जो भी ADANI ग्रुप के द्वारा हमारा एक्सपोजर है बेसिकली वो सही है। तो अब पॉजिटिव के बीच में वापस से एक थोड़ी सी खबर इंपॉर्टेंट निकल के आई है, नेगेटिव निकल के आई है, फिर कह सकता हूँ कि ये डेफिनेटली पहले भी कहा जा चुका है। तो उन्होंने क्या कहा है, ये खबर आई है दोस्तों मूडीज़ की तरफ से, जो मूडीज़ रेटिंग एजेंसी, और उन्होंने क्या कहा है, adverse developments likely to reduce Adani group's ability to raise capital. अब ये बहुत बड़ी खबर है और कहूँ तो इंपॉर्टेंट खबर भी है। अब इसका समझना आपको पड़ेगा कि ये इसका मतलब क्या है। देखिए कभी भी कोई कंपनी है डेफिनेटली उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि हमेशा, अ, एक तो उसका जो रेटिंग है वो बढ़िया रहे, राइट, क्योंकि कंप-, हर कंपनी को बिजनेस के लिए डेट अनिवार्य होता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। कोई ऐसा बिजनेस नहीं होता है जो बिना डेट के चल जाता है। लेकिन यहाँ पर लगातार अगर कोई ग्रुप के ऊपर इस प्रकार का, अ, गिरावट आ रही है या फिर कह सकते हैं जो नेगेटिव सेंटिमेंट्स पूरे चल रहे हैं, तो इसमें मूडीज़ का यही मानना है कि अगर ये चीज़ें लगातार परसिस्ट करती गई तो डेफिनेटली ADANI ग्रुप के लिए, अ, मार्केट से पैसा उठाना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। और उन्होंने ये भी कहा है कि we recognise that a portion of the capex is deferrable and the rated entities do not have significant maturing date until 2025। अब ये तो डेफिनेटली काफ़ी सारी रेटिंग एजेंसीज के द्वारा कहा गया है कि हमारे पास जो भी, एक्सपोजर है इनका, वो बेसिकली अगर आप समझेंगे तो उसकी जो मैच्योरिटी डेट है बेसिकली वो डेफिनेटली अभी टाइम है उसको लेकर, आज 2023 2024 में भी नहीं है, इनका 2025 में, किसी का 2024 में भी है, तो ये साफ-साफ कहा गया है। अब उन्होंने क्या कहा, given the significant and rapid decline, लगातार जो रैपिड uh, गिरावट आ रही है मार्केट के अंदर equity values of Adani group companies, ये एक बहुत ही बड़ी चिंताजनक बात हो सकती है कंपनी के लिए, क्योंकि इससे सबसे इंपॉर्टेंट तो गवर्नेंस कंसर्न्स पैदा होते हैं जो हाईलाइट किए गए, और दूसरी बात क्या है कि हमारा इमीडिएट फोकस किस पे है कि हम कंपनी को वापस से असेस कर रहे हैं कि जो हमने रेटिंग दी है इस एंटिटीज़ को, ओवरऑल इनकी फाइनेंशियल फ्लेक्सिबिलिटी कैसी है, क्योंकि इनकी liquidity position, access to funding to support refinancing और ऑन गोइंग ग्रोथ इनिशिएटिव्स, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए भी समझना, ये उनकी तरफ से साफ-साफ कहा गया है। लेकिन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बात कही गई है कि जो डेवलपमेंट्स हो रहे हैं उससे ये हो सकता है कि जो कंपनी की एबिलिटी यानी कंपनी की जो क्षमता है वो हो सकता है कि कंपनी पैसा ना उठा पाए आने वाले आ, कुछ टाइम के लिए, अगर कंपनी की इसी प्रकार से आ, लगातार गिरावट आती रही काउंटर्स के अंदर, इक्विटी वैल्यू के अंदर। उन्होंने ये भी कह दिया जो कमिटेड कैपेक्स है या फिर आप रीफाइनेंस की बात करते हैं तो हमारा जो मैच्योरिंग डेट है वो over the next one two years है। तो हम रिकॉग्नाइज करते हैं कि जो हमारा पोर्शन है ऑफ द कैपेक्स वो डिफरेबल है, यानी कह सकते हैं कि डिफरेबल मतलब डिफरेबल मतलब ये होता है कि कंपनी चाहे तो उसको थोड़ा सा डिले भी कर सकती है, उसमें भी कोई इनको दिक्कत नहीं आने वाली है। तो ये दोस्तों उनकी तरफ से साफ-साफ कहा गया है। But the most important thing कि हाँ, अगर ये बात कहते हैं कि कंपनी के लिए फाइनेंस रेस करना प्रॉब्लम है, तो ये थोड़ा सा चिंताजनक बात कंपनी के लिए भी है, because I think Adani group ने ज़रूर क्लैरिफिकेशन बहुत सारे दिए, 400 पन्ने का क्लैरिफिकेशन दिया, बट मार्केट ने इतना कुछ खास समझा नहीं। और आज दोस्तों जो शुरुआत में आपने गिरावट देखी Adani enterprises के स्टॉक में, वो अपने आप में बहुत चिंताजनक थी। ज़रूर रिकवर कर गया, 2% की गिरावट हो गई, एक दिन में 50% का कोई काउंटर के अंदर मूव आ रहा है, तो ये थोड़ी सी चिंताजनक बात है, बिकॉज Adani enterprises याद रखिएगा इस कंपनी की फ्लैगशिप कंपनी है, राइट। मतलब Adani enterprises कह सकते हैं बिग बॉस है और बाकी सब उसकी कंपनीज है। तो अगर फ्लैगशिप कंपनी इतना गिर जाती है तो ये मार्केट में कभी भी अच्छा इमेज पेश नहीं करता है। और ये हफ्ता तो हम कह सकते हैं कि इनके लिए बहुत ज़्यादा बुरा दौर था, या फिर कहें ये भुलाना इनके लिए भी आसान नहीं होगा, क्योंकि स्टॉक की वैल्यू 50% से गिर गई। और अगर 50% दोस्तों शेयर की वैल्यू गिर रही है तो डेफिनेटली पैसा बहुत खोया है कंपनी ने, इस पर तो कोई डाउट नहीं है, बट एक इमेज पे भी डेंट लगा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो आई थिंक Adani group के लिए अब मुझे देखना होगा, यानी ये हम सब के लिए देखना होगा बेसिकली कि जो शेयर एक समय पे 4190 का हुआ करता था, आज 1017 का लो बना लिया, इतनी बड़ी गिरावट आ गई, उसके बाद शेयर 1530 चले गया, आज का हाई लगा लिया 1680 रुपये का। और अगर इस एक दिन के अंदर इतने बड़े मूव्स आ रहे हैं, एक दिन में स्टॉक तीस-तीस परसेंट तक टूट रहा है, तो कंपनी क्या कर पाती है? बिकॉज कंपनी के पास अभी दिख नहीं रहा है कि कोई, कोई भी यहाँ पर इसको काउंटर करने के लिए चीज़ें हैं।
भले कंपनी ने स्टेटमेंट जारी किया, कंपनी ने डेफिनेटली क्लैरिफाई करने की कोशिश की, but again the question always arises कि क्या उसका मार्केट पे कोई इंपैक्ट आया? तो डेफिनेटली नहीं आया। और अभी Hindenburg हम कह सकते हैं कि जो उनके द्वारा शॉर्ट किया गया था, अनडाउटेडली एक बात तो माननी पड़ेगी कि प्रॉफिट उनको गजब का हो रहा होगा। <laughs> मतलब इस प्रकार का उन्होंने शॉर्ट किया, ज़रूर टाइम स्पेसिफिक थे वो, बिल्कुल उन्होंने research किया, जो भी किया, बट जिस टाइम पर आए हम कह सकते हैं एक्यूरेट उन्होंने तीर मारा जो डेफिनेटली लग भी गया कंपनी को। आज Adani enterprises को एएसएम में अगर डाल भी दिया गया है तो मुझे लगता है कि उसका तो एक नेगेटिव इंपैक्ट हुआ, बट आखिरी में आज जिस प्रकार से स्टॉक ने वापस से रिएक्शन दिया है, अब देखते हैं मंडे को होता क्या है, बिकॉज ये भी बहुत बड़ी बात है कि जो अडानी ग्रीन और Adani ports की बॉन्ड की अगर हम बात करते हैं जो इन्होंने दे रखे हैं, अडानी ग्रीन का जो बॉन्ड है वो बेसिकली 20% से ज़्यादा की यील्ड पे ट्रेड कर रहा है। मतलब अगर इस तरह से कोई भी बॉन्ड ट्रेड करता है तो ये बात समझ लीजिए उस बॉन्ड की कोई वैल्यू नहीं बची है। मतलब अडानी ग्रीन के बॉन्ड की अगर जो 100 सेंट का, जो 100 आई थिंक डॉलर का बेसिकली था या फिर एक डॉलर का था, अगर एक डॉलर का था तो वो भी 60 सेंट से नीचे पे ट्रेड कर रहा है। इसका मतलब क्या होता है कि उसकी वैल्यू जो है वो इतनी डिप्रिसिएट हो चुकी है कि आई थिंक अब उस बॉन्ड का कोई मतलब नहीं निकला है रहेगा। सो आई थिंक अब देखना होगा कि क्या होता है कंपनी के लिए और फर्दर चीज़ें क्या निकल के आती है। बैंक्स के लिए तो हम कह सकते हैं कि थोड़ी सी राहत की खबर है। एसबीआई की भी चेयरमैन का आज बयान निकल के आया है, जो करीबन सत्ताईस हज़ार करोड़ की उनकी अभी कंपनी के अंदर एक्सपोजर है, जो डेफिनेटली वो मान के चलते हैं कि हमने जो भी दिया है वो बेसिकली एसेट्स पे दिया है, शेयर्स पे प्लेज नहीं किया है, हमने शेयर्स नहीं लिए। तो आई थिंक ऐसी अगर चीज़ें कह रहे हैं तो ठीक है, अच्छी बात है। एसबीआई के तो नंबर्स भी बढ़िया निकल के आए। तो आई थिंक मंडे को बहुत इंपॉर्टेंट होना है एक्शन देखने वाला, और डेफिनेटली इस एक्शन का हमको भी वेट करना पड़ेगा। इस वीडियो में तो इतना ही था, बाकी आप सब comment सेक्शन में बताइए कि मूडीज़ का क्या कहना सही है, क्या उसका इंपैक्ट आ सकता है, या फिर आरबीआई ने जो आज स्टेटमेंट जारी कर दिया है क्या उससे मार्केट में मूड माहौल ADANI ग्रुप के शेयर्स का स्पेसिफिकली चेंज होगा नहीं होगा, comment सेक्शन में जरूर बताइएगा। Thank you friends for watching this video.